मेडिगाइड चैनल में आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में बताएंगे हम आपको दाद खाद खुजली से चुटकारा पाने का बहदी आसान गरेलू उपाए जिसे अपना कर आफ इस समस्या से आसानी से चुटकारा पा सकते हैं अगर आफ इस समस्या को नजर अंदाज करते तो आगे चल कर यही एक्जिमा का रूप ले लेता है इतना ही नहीं यह एक बेक्ती से दूसरे बेक्ती में फैलता भी है इस रोग में एक परतदार स्कीन पर गोल और लाल चक्ते पर जाते हैं जिसमें अधिक खुजली के साथ साथ जलन भी होती है इस समस्या से चुटकारा पाने के लिए तरह तरह के प्रोडक्स का यूज करते हैं लेकिन आपको बता देते हैं कि घर में ही मौझूद कुछ चीजों से आप इस समस्या से चुटकारा पा सकते हैं इस वीडियो में हम आपको 5-6 तरह के गरेलू उपाई बताएंगे जिसमें से आप किसी को भी फोलो करके इस समस्या से चुटकारा पा सकते हैं नमबर एक नारियल तेल नारियल तेल स्किन समस्या से चुटकारा दिलाने के लिए बेस्ट है पिशे दिन में कई वार परभावित जगे पर लगाए नमबर दो लासुन लासुन में अंजोयना नामक नेचुरल एंटी फंगल एजेंट पाया जाता है जिसे यूज करके आप आसानी से दाद खाद खुजली की समस्या से चुटकारा पा सकते हैं लासुन को स्लाइस में काट कर परभावित जगे पर रखे और उपर से पट्टी बांद ले रात वर ऐसे बांद कर रखे और सुबह खोल ले नमबर तीन हल्दी हल्दी एंटिबाइटिक मानी जाती है इसके लिए हल्दी और पानी का पेस्ट बना ले और कोटन की मदद से परभावित जगे पर लगा ले नमबर चार टीट्री ओईल कोटन में थोरा सा टीट्री ओईल लेकर परभावित जगे पर लगाए दिन में 3-4 बर लगाए ऐसा कुछ दिन करने से आपको लाव दिखने लगेगा अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें कमेंट करके बताए कैसे लगी है जानकारी और इस चनल को जिरूद सब्सक्राइब करें धन्यवाद